हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही अमेजिंग सी ड्रिंक, जिस ड्रिंक को बनाने के लिए बहुत ही कम चीज़ों की जरूरत पड़ती है और जो चीज़ें मैं इस्तेमाल करूँगी वो आसानी से हर किचन में इस समय मिल ही जा रही है, क्योंकि गर्मियां चल रही है। ऐसे में आपको बार बार प्यास लगती है और आप किचन में खड़े होकर काफी देर तक काम करते हैं, ऐसे में आपका बीपी लो हो सकता है। अपने बीपी को कंट्रोल में रखने के लिए, और बीपी आपका अगर लो नहीं होता है तब भी लो ना हो गर्मियों में, इसके लिए मैं बहुत ही अमेजिंग सी एक ड्रिंक लेके आई हूँ। आशा करती हूँ आप लोगों को ये ड्रिंक बहुत ज्यादा पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करना ताकि जैसे Video अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फायदा उठा पाए सबसे पहले। तो इसके लिए मैंने लिया है एक खीरा और दो गाजर। गाजर जो मैंने ली है वो पीली वाली मिली है मुझे, आप चाहें तो लाल वाली गाजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यही दो चीजों से हम बनाने वाले हैं ड्रिंक। ड्रिंक को चटपटा बनाने के लिए और हेल्दी बनाने के लिए हम क्या चीजें ऐड करेंगे उसको हम बताएंगे बाद में। पहले हम क्या करेंगे, इसकी हम गाजर की और खीरे की स्किन को निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमें फटाफट इसकी स्किन को निकाल लेना है। और मैंने सिर्फ एक खीरा लिया है और इतने खीरे में ही बहुत ही अमेजिंग सी ड्रिंक बनकर रेडी हो जाती है, जिसे आप दो से तीन लोग आराम से एंजॉय कर सकते हैं। और बाहर की मिलने वाली केमिकल ड्रिंक के मुकाबले ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और कम बजट की भी है। बाहर आप लोग ड्रिंक पीते हैं, बीस तीस रुपए की मिलती है और उसमें कुछ भला भी नहीं होता, आप लोगों को केमिकल भी पिला देते हैं, लेकिन ये नेचुरल होगी। तो देखिए इस तरीके से हम खीरे को पहले साफ कर लेंगे अच्छे से। और इस, इस वाले हिस्से को कभी भी यूज मत कीजिए कीजिए क्योंकि इसी में होता है कड़वापन, तो इसको हम निकाल लेंगे। और फिर इसके बाद गाजर को भी इसी तरीके से करके फिर हम आपको कट करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसको हम छोटे छोटे स्लाइस में इस तरीके से कट करेंगे, देखिए, ताकि इसको जब हम आगे यूज करें तो कोई दिक्कत ना हो। तो ये देखिए इस तरीके से, अगर आपके पास लाल वाली गाजर हो तो वो भी यूज कर लीजिएगा। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज आएगी, वो है हमारा पुदीना। पुदीना शरीर को ठंडा भी रखता है और ड्रिंक में काफी अच्छा फ्लेवर लेके आएगा। तो हम इसमें डाल रहे हैं पुदीना दो चम्मच। पुदीना डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दो ग्रीन चिली। ग्रीन चिली का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और आपके शरीर को फायदा भी पहुंचाती है ग्रीन चिली। तो इस तरीके से हम तोड़ कर डालेंगे। अब तीसरी चीज जो हम डाल रहे हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको लूह से बचाती है, वो है कच्चा आम। कच्चा आम को आपको छील कर नहीं डालना है। इसको हमने इस तरीके से दो भागों में डिवाइड कर लिया। ये हमारा आधा आम था और फिर इसके बाद वॉश कर दिया है और इस तरीके से हम मोटा मोटा इसको निकाल लेंगे, इस तरीके से डाल देंगे। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज आएगी जो हमें ठंडक भी देगी और बहुत बढ़िया टेस्ट लेके आएगी। तो फ्रेंड अब हम इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच सौंफ। सौंफ से आपका पेट भी ठंडा रहता है और आपको बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है और आपकी ड्रिंक हल्की सी वो हो जाती है मीठी। और इसमें हम शुगर वगैरह नहीं ऐड करेंगे क्योंकि शुगर डालने से ये अनहेल्दी हो जाएगी। अगर आप चाहें तो शहद डाल सकते हैं। अब दो बूंद हम इसमें डालेंगे नींबू का रस।
बस। सारी चीज़ों को हम अच्छे से पहले मिला लेंगे और अब हम छोटा वाला मिक्सी का जार लेके उसके अंदर हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसको हम कवर करके, इसको कवर करके हम इसकी एक चटनी सी बना लेंगे, बिल्कुल स्मूथ सी चटनी होगी। और अब हम चलिए बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड, इस तरीके से मैंने देखिए पीस लिया है, बिल्कुल स्मूथ तरीके से हमारा ये रेडी हो चुका है। आप इसे फ्रिज में लगा सकते हैं, जब आपको ड्रिंक बनानी हो आप इसके दो चम्मच डाल कर ड्रिंक बना सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा चटपटी ड्रिंक चाहिए तो आप चार चम्मच ऐड कर सकते हैं। और ये बैटर में बिल्कुल ही पानी नहीं पड़ा है, नेचुरल पानी था, यानी जो अपना खीरे में पानी था और जो पुदीने में पानी था, ग्रीन चिली में था, उसी से ये बैटर बन चुका है। इस तरीके से हमारा पेस्ट, और हमने इसमें कोई पानी नहीं ऐड, तो ये बिल्कुल भी खराब होने वाला नहीं है, आपको घबराने की जरूरत नहीं, आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। अब इससे हम ड्रिंक बनाएंगे, तो कैसे बनाएंगे आपको बताएंगे। आप चाहें तो छान सकते हैं, मैं छानने होने वाली नहीं हूँ क्योंकि कुछ भी ऐसा नहीं डाला है जिसे हमें छानना पड़े। और थोड़ा सा अगर पेट में चला भी जाता है तो वो हेल्दी रहेगा, ठंडक देगा पेट को। और सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत ही अमेजिंग आता है। दो बड़े चम्मच सौंफ डालना है, कम नहीं डालना है। तो ड्रिंक बनाने के लिए मैंने एक मग ले लिया है, आप गिलास में बना सकते हैं। और अब हम इसके अंदर अपने पेस्ट को डालेंगे। तो मैं थोड़ा चटपटी बनाऊंगी तो मैं चार चम्मच डाली हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सिर्फ दो चम्मच डालिएगा। और ये बिल्कुल भी खट्टी नहीं होगी क्योंकि इसमें जो सौंफ पड़ी है वो बिल्कुल आम को बैलेंस कर देगी। अब इसमें हम डालेंगे चिल वाटर, सिर्फ आधा। अब इसमें हम डालेंगे आइस यानी बर्फ। तो ये गई हमारी आइस इसके अंदर। और अब इसमें हम डालेंगे काला नमक। काला नमक डालने से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास काला नमक ना हो तो आप सफ़ेद वाला भी डाल सकते हैं, लेकिन काला नमक से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो थोड़ा नमक इसके अंदर इस तरीके से डाल देंगे, एक चम्मच तक, और इसे हम ऊपर से नीचे तक मिक्स कर देंगे। ये देखिए नेचुरल कलर है, इसमें कोई भी हमने केमिकल नहीं डाला। और ड्रिंक हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। देख लीजिए ड्रिंक का जो लुक है वो कितना बढ़िया है। और इसे पहले से पीने से आपको बहुत ज़्यादा फ्रेशनेस महसूस होगी और आपकी जो प्यार व प्यास लगने की भूख है वो भी नीड है वो खत्म हो जाएगी। तो देखिए कैसी लगी आपको ये ड्रिंक, बताइए कमेंट बॉक्स में। पसंद आए तो Video को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और इसे बना के आप फ्रिज में रख सकते हैं, जब आपका मन हो आप इसमें से निकाल के दिन भर में पाँच छः बार पियेंगे तो आपको बिल्कुल भी लू नहीं लगेगी, गर्मी नहीं महसूस होगी। और रोज़े में आप इसे सहरी के टाइम पी सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये ड्रिंक की रेसिपी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मैं इसे एंजॉय करने वाली हूँ, आप भी बनाइए, खाइए, सॉरी पीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye and take care.